बताइए कोई स्टूडेंट न्यू आज की क्लास में? यस सर क्लियर। चलिए हमने लास्ट क्लास में क्या कवर किया, कैसे किया, नहीं किया, वो सारी बातों पे डिस्कस करते हैं। हमारा चैप्टर चल रहा था sir income tax. Income tax में सब्जेक्ट था income tax, उसके अंदर बेसिक चैप्टर नंबर वन और रेजिडेंशियल कवर होगा। हमने देखा था सर टैक्स में क्या क्या चीजें हैं, इसमें एक देखा असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर का मतलब क्या होता है सर, वो साल जिस साल में आप टैक्स को कैलकुलेट करेंगे, और प्रीवियस ईयर वो साल होता है जिस साल आपने टैक्स पे इनकम सॉरी इनकम कमाया होगा, उस साल को हम प्रीवियस ईयर बोलते हैं। इसके डेफिनेशन भी देख लिए थे और बस हमने यहीं तक कवर किया था। कुछ एक पॉइंट बोला था कि आज करेंगे, इसके एक्सेप्शन देख लिए थे। कितने एक्सेप्शन थे? पांच थे। अगर आप हो किसमें नॉन रेजिडेंट शिपिंग बिजनेस में हो, इंडिया से परमानेंटली छोड़ के जा रहे हो, आपका प्रॉपर्टी टैक्स बचाने का प्लानिंग चल रहा हो, इसका मैंने बताया था कि आज डिस्कस कर लेंगे। Body of individual and association of person, transfer property tax avoid बता ही दिया, लास्ट में डिसकंटिन्यू बिजनेस। यहां तक हर बच्चों को क्लियर है, आगे बढ़ जाया जाए। आप बताएंगे कि सर यहां तक मुझे क्लियर है तो आगे बढ़ जाएंगे। बताइए फटाफट से, यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर था? क्लियर है सर, आगे बढ़ जाते हैं। आज की क्लास भी अगेन शॉर्ट रहेगी, ज्यादा लंबी नहीं रखेंगे आज की क्लास। अगला हमारा है सर, क्या है सर अगला? अगला है हमारा पर्सन किसे बोलते हैं, जो कि सेक्शन 231 में डिफाइन है। अब देखो सिंपल सी बात है, आप सिंपल सा सोचो, ये हमारा income tax डिपार्टमेंट है, जिसको मैंने कह दिया income tax department, income tax department. अब इसको टैक्स लेना है अगर डिपार्टमेंट को, यानी सिंपल सी बात करें तो गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट को टैक्स लेना है तो वो किससे लेगी? किसी ना किसी, बताओ टैक्स किससे लेगी? किसी ना किसी पर्सन से लेगी, यानी टैक्स पेयर से लेगी।
अब बता सकते हो टैक्स पेयर कौन होता है? चलो एक शब्द एक पूछता हूं, अगर लास्ट क्लास आपको याद हो तो मुझे बताना एसएससी कौन होता है? एसएससी जरा बताओ, एसएससी कौन होता है, कमेंट में बताओ फटाफट से, एसएससी कौन होता है? अभी सारी बातों पे अर, अर्नब अभी क्लियर हो जाएगा। आप एसएससी बताओ कौन होता है पहले। एसएससी, यस तनिष्क का बिल्कुल सही है। The person who is eligible for paying tax, जो पर्सन एक लिमिट से बियॉन्ड इनकम कमा लेता है उस पर्सन को जब टैक्स देना पड़ता है तो हम उसको बोलते हैं एसएससी। जैसे आप सभी अगर टैक्स भरते होंगे तो you are SSC, if you are not paying any tax then you are not SSC as per income tax act 1961, आप नहीं माने जाओगे एसएससी। तो भैया टैक्स किसको देना है फिर? टैक्स एसएससी को देना है, यानी सर पर्सन को टैक्स देना है, सर पर्सन को टैक्स देना है। ये पर्सन है और इसको जाना है, कहाँ जाना है? इसको जाना है, कहाँ जाना है इसको? इसको जाना है, जाना है, जाना है, जाना है और यहाँ टैक्स देना है, यहाँ पे टैक्स देना है। अब मुद्दे की बात सर किस तरीके के पर्सन को देना है, क्योंकि अगर बच्चा है, मान लो बहुत सारे ऐसे चाइल्ड होते हैं जिनके मान लेते हैं पेरेंट्स नहीं है, उनके पेरेंट्स ने बहुत सारा प्रॉपर्टी नाम कर रखा है, उसका किराया दस लाख महीना आ रहा है, तो जो छोटा सा बच्चा है एकदम छोटा सा, क्या वो एसएससी है? एसएससी है क्या वो? उसको टैक्स भरना है, बताओ वो कैसे टैक्स भरेगा? नहीं भर पाएगा टैक्स। तो इस सिचुएशन में उसके बिहाफ पे कोई और टैक्स भरेगा, उसके पेरेंट्स, उसके गार्जियन भरेंगे, जो भी है। तो सर बच्चे को टैक्स देना है, बूढ़े को टैक्स देना है, या फिर फीमेल को टैक्स देना है, मेल को टैक्स देना है, या फिर पार्टनरशिप को टैक्स देना है, या फिर कंपनी को टैक्स देना है, या फिर किस किस को टैक्स देना है। तो हमें इसमें डिफाइन करना है पर्सन। पर्सन कौन होता है? यहां पे income tax, income tax जिस जिसको एक व्यक्ति समझता है, एक व्यक्ति समझता है, एक पर्सन समझता है, वो कौन कौन से ऐसे हैं पॉइंट्स जिसको ये पर्सन समझता है income tax. तो सर किस किस को समझता है? कुछ एक पॉइंट्स हैं, जैसे हम और आप क्लास देख रहे हो, आप सब भी पर्सन हो। देखो एवरी पर्सन, जितने भी पर्सन है, is not necessary SSC, but every SSC is a person. मतलब क्या बोल दिया सर आपने, मैं एक पर्सन हूं income tax के पॉइंट ऑफ व्यू से, जी मैं एक पर्सन हूं।
क्या मैं एसएससी हूं? अगर मैं टैक्स देता हूं तो एसएससी हूं और टैक्स नहीं देता तो मैं एसएससी नहीं हूं। चलो मैं टैक्स देता हूं, क्या मैं एसएससी हूं? जी हाँ सर, आप एसएससी हो। क्या मैं पर्सन हूं? हाँ पर्सन हो। तो हर एक एसएससी पर्सन तो होगा, लेकिन जरूरी नहीं है हर एक पर्सन क्या बन जाए, एसएससी बन जाए। तो चलिए सर यहां पे टैक्स देने की बात है तो पर्सन कितने टाइप के हैं वो देख लेते हैं फटाफट से। सबसे पहला पॉइंट बोला गया इंडिविजुअल। इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब कौन पर्सन है भाई, कौन पर्सन है? पर्सन की कैटेगरी में कौन रखा गया? बच्चा हो चाहे चाइल्ड हो, कोई भी पर्सन, चाइल्ड, ही, शी, कोई भी हो सकता है, या ओल्ड हो या यंग हो, कोई भी हो, उन सबको पर्सन कहेंगे जिसके अंदर जो नेचुरल हो, नेचुरल कौन हो? नेचुरल, उसको पर्सन बोलेंगे। हम आप सभी क्या हैं, एक पर्सन है। किसके नजर में? income tax के नजर में। income tax बोलता ही नहीं तुम लड़का हो या लड़की, बोलता है तुम तो पर्सन हो भाई, ठीक है। इसमें क्या कहता है? एन इंडिविजुअल। इंडिविजुअल मतलब जो आम इंसान, जैसे हम और आप इंडिविजुअल की कैटेगरी में आते हैं। मींस अ नेचुरल पर्सन, मतलब कि भैया जो कि ऐसा नहीं आर्टिफिशियल डमी को मत बोलना पर्सन है, ठीक है। आगे कहता है ह्यूमन बीइंग, जो कि एक मानव है। It is include male, female, minor child, कोई भी होगा उसको पर्सन बोलेंगे। तो पर्सन एक नहीं बहुत सारे कैटेगराइज किया गया। तो income tax ने बोला भैया ही she it कोई भी हो उसको क्या बोला जाएगा, उसको पर्सन बोला जाएगा। उसको क्या बोला जाएगा, उसको पर्सन बोला जाएगा। और कौन हो सकता है person sir? Hindu undivided family. दो पर्सन हो गए। कौन कौन पर्सन हो सकते हैं, मैं यहां लिखता भी जाता हूं। सर आपने तो बताया पर्सन में कौन कौन, इंडिविजुअल, और sir Hindu undivided family H U F. ओहो, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे एच यू एफ। कौन हो सकता है पर्सन? चलो देखो, आपके सामने, आपके सामने एक घर है, ये आप अपना घर ही समझना इसमें, और इसमें मान लेते हैं ए, इसमें बी, और इसमें इसके बच्चे स्मॉल ए, इसमें इसके बच्चे स्मॉल बी, इसमें इसके बच्चे स्मॉल सी, और इसके अंदर एक और बच्चा जो कि जेड बोल दिया इसको, ठीक है। इन्होंने एक दुकान बना रखा है, दुकान, एक दुकान है इनकी। अब मान लेते हैं अग्रवाल स्वीट शॉप, स्वीट मिठाई की एक दुकान है। अब इस दुकान पे कहानी क्या है सर, इस दुकान पे कौन-कौन जाता है? पूरा पूरा फैमिली बैठता है इस दुकान में। होता क्या है, पूरा पूरा परिवार बैठता है। कभी-कभी ए आ जाता है इस पे, कभी-कभी बी भी, इसकी वाइफ है ये, मिसेस ए बोलता वैसे तो वाइफ है ये। कभी-कभी यहाँ पे छोटा ए भी आ जाता है, कभी-कभी बड़ा है, ये सारे बच्चे हैं इसके, तो ये भी दुकान पे बैठते हैं। तो एक तरीके से इस बिजनेस को कहेंगे फैमिली बिजनेस। और सर इस बिजनेस के अंदर, इस फैमिली पारिवारिक बिजनेस के अंदर ये सब छोटे-छोटे बच्चे या इसका वाइफ अलग-अलग टैक्स नहीं भरेंगे। इसके अंदर मेन मुखिया होगा, एक मेन मुखिया होगा। सर मुखिया मतलब इसमें से कौन होगा? सबसे सीनियर मेल माना जाएगा यहाँ पे। अगर इसके पेरेंट्स दादा दादी भी होंगे तो वो भी होगा। ये मेल है, सारे फैसले ये लेगा, फैसला लेना इसको है, ये मेन पर्सन है, मेन पर्सन। तो जो फैसला लेगा वो मेन व्यक्ति है और ये सब इसके साथ साथ चलेंगे। तो एक जो मेन व्यक्ति है ये तो अपना टैक्स भरेगा ही भरेगा, एक सबके साथ जो मिलके एक व्यापार बना है, इन सब के साथ जो दुकान पे बैठता है इनके नाम पे भी टैक्स भरेगा। जो ये सारा एक परिवार होता है इसको बोलते हैं एच यू एफ, यानी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। इसको बोलते हैं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। ये दो तरीके का income tax देगा, एक अपना तो देगा ही क्योंकि ये भैया मेन है, ये तो कमा ही रहा है, सारे परिवार भी बैठते हैं तो उनके सबको मेजोरिटी काउंट करके एक देगा। सर कौन देता है यहाँ पे? सिर्फ ये लॉ जो है वो हिंदू के लिए है। क्या कोई यहाँ पे क्रिश्चियन होगा, मुस्लिम होगा? नहीं भाई नहीं, वो यहाँ पे कवर्ड नहीं होंगे। सिर्फ ये एडवांटेज है ये एक तरीके का। ये एडवांटेज किसको मिल रहा है? सिर्फ एच यू एफ को मिल रहा है, हिंदू अनडिवाइड फैमिली। फैमिली का मतलब परिवार, उस परिवार में एक मेन व्यक्ति होगा और इस मेन व्यक्ति को हम बोलेंगे कर्ता। क्या बोलेंगे? कर्ता। तो टैक्स देने की जिम्मेदारी किसकी होगी? कर्ता की। तो एच यू एफ क्या होता है सर? हिंदू अनडिवाइड फैमिली, एक फैमिली बिजनेस में होता है, इसमें एक मेन बंदा होता है जिसका नाम क्या होता है? कर्ता। तो टैक्स कौन भरेगा? अगर जब ये अपना खुद का भर रहा है, सेल्फ का भर रहा है, सेल्फ का भर रहा है, तो ये आ गया इंडिविजुअल। जब पूरे परिवार का भर रहा है तो किसका हो गया ये टैक्स भरना? एच यू एफ का। ये किसका माना जाएगा सर? एच यू एफ का माना जाएगा, यानी हिंदू अनडिवाइड फैमिली। आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा हिंदू अनडिवाइड फैमिली, ग्यारहवीं क्लास में आपने बिजनेस स्टडी में पढ़ा होगा और लॉ वगैरह में भी कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। वही हिंदू अनडिवाइड फैमिली है। सर हिंदू अनडिवाइड फैमिली के अंदर मेंबर होने के लिए क्या करना होगा? अगर आप इसमें मेंबर होना चाहते हो तो आपको इसमें क्या होना होगा? बॉर्न होना पड़ेगा। इसमें आपको बॉर्न होना पड़ेगा इस फैमिली के अंदर, या फिर क्या करना पड़ेगा, इसके किसी मेंबर से शादी करना पड़ेगा, किसी मेंबर से वो फीमेल हुई, अगर यहाँ फीमेल बनना चाहती है तो मैरिज करना पड़ेगा, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। कोई बच्चा अगर हमने गोद लिया है तो वो लीगली आपका पूरे डॉक्यूमेंट के साथ गोद लोगे तो यहाँ बनेगा। सर अगर कोई यहाँ पे इसकी फैमिली में बॉर्न हुई थी, वो मेजर हो चुकी है और उस लड़की की शादी हो चुकी है, तो भैया वो इस फैमिली का हिस्सा नहीं मानी जाएगी। जैसे मैंने जेड बोला कि इसकी 25 साल हो गई और ये इसकी शादी हो चुकी है, तो ये इस परिवार का हिस्सा नहीं माना जाएगा, ये एचयूएफ का हिस्सा नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर कोई लड़का होता है जिसकी की शादी हो जाती है और उसकी एज चाहे कुछ भी हो, वो इस परिवार का हिस्सा बना रहेगा, साथ में जिसको लेके आएगा उसको भी इस परिवार का हिस्सा बना लेगा, वो भी एचयूएफ का मेंबर हो सकता है। तो एचयूएफ के मेंबर कौन-कौन हो सकते हैं? पहले तो हिंदू परिवार हो सकता है, इसके अंदर कौन हो सकता है? अगर किसी को मेंबर होना है तो उस परिवार में उसको बॉर्न होना पड़ेगा, या फिर उस परिवार के किसी मेल मेंबर से शादी करना पड़ेगा। अगर कोई बच्चे का अडॉप्शन का केस चल रहा है तो पूरे लीगल तरीके से लेना पड़ेगा। अगर कोई मेजर इसके अंदर फीमेल है जिसने शादी कर ली है तो वो वहां से हट जाएगी, वो दूसरे परिवार में जाके एचयूएफ मानी जाएगी। क्या यहां तक एचयूएफ का कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको कि क्या होता है एचयूएफ? अभी तक हमने क्या देखा? इंडिविजुअल, इंडिविजुअल में सिंगल पर्सन, एचयूएफ में पूरे परिवार के बिहाफ पे जो टैक्स भरा जाएगा वो किस नाम से भरा जाएगा? एचयूएफ। एचयूएफ का पहले बताओ मेन बंदा कौन होता है, उसका क्या नाम होता है, आगे बड़ा काम आएगा। एचयूएफ का मेन बंदे का नाम बताओ क्या होगा? एचयूएफ का मेन बंदे का नाम बताओ क्या होगा? फटाफट कमेंट में जवाब दो। जो एचयूएफ को पूरा का पूरा चलाएगा और एचयूएफ की पूरी देखरेख करेगा उसका नाम क्या होगा? जल्दी जल्दी दो कमेंट में जवाब, जल्दी जल्दी। तनिष्क ने कहा सर करता करता, नायाब ने भी कहा करता, बिल्कुल सही जवाब। ये क्या होगा? करता माना जाएगा। ये एडवांटेज है डिसएडवांटेज है? ये एडवांटेज है। कैसे एडवांटेज है? जब हम टैक्स स्लैब रेट पे आएंगे तब मैं वहां पे क्लियर करूंगा ये किस तरीके से एडवांटेज है। अर्नब का भी आ गया, सभी का जवाब आ गया, सभी को क्लियर है। तो अभी हमने क्या देखा सर, पर्सन कौन होता है, इसके बाद एचयूएफ कौन होता है, तीसरा कौन है sir? Partnership firm. Partnership firm, ओहो पार्टनरशिप फर्म। अब पार्टनरशिप फर्म क्या होता है? एक व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति ए है और ये बी है, दोनों आपस में मिल गए, दोनों आपस के मिल गए, ए और बी दोनों आपस में मिल गए और इन दोनों ने एक बिजनेस स्टार्ट करा।
बिजनेस स्टार्ट किया, तो इसको बोलेंगे हम, और उसे रजिस्टर्ड भी करवा लिया, उसे रजिस्टर्ड भी करवा लिया, तो इसे बोलेंगे हम पार्टनरशिप फर्म। कहाँ रजिस्टर करवाया सर? पार्टनरशिप एक्ट में। एक्ट में इसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा लिया, तो इसको क्या बोलेंगे? पार्टनरशिप। सर क्या तीनों हर किस्म व्यक्ति को रेट टैक्स अलग होता है? इनको टैक्स भरना होता है अगर इसकी इनकम तीन लाख से ज्यादा हुई तो टैक्स भरना होता है। मैं बताता जाऊंगा तब आप समझ पाओगे डिफरेंस। इसको अभी तो स्लैब रेट नहीं करवा रहा हूं, स्लैब रेट करवाऊंगा जब तीन लाख से ज्यादा होता है तो भरना होता है। इसको भी तीन लाख रुपए से जब ज्यादा इनकम होगा तो टैक्स भरना है। इसको सर भैया, इसको तो कोई भी एक रुपए भी होगा तब भी इसको टैक्स देना पड़ेगा। इसके लिए ऐसा नहीं है कि एक लाख कमाए पांच लाख, एक रुपए भी कमाएगा तो टैक्स देना होगा। तो पार्टनरशिप बनाने में बड़ा नुकसान है। कितना टैक्स देना होता है हम आगे पढ़ेंगे, वैसे फिर भी मैं मोटा मोटा आइडिया दे दूं भैया, इनको तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ता है। और सर इससे पहले वाले को अलग अलग रेट से अलग अलग हिसाब से चलता है हमारा, ठीक है ना, अलग अलग रेट है, अलग अलग हिसाब से चलता है। तो कितने परसेंट हो गए? तीन। पहला कौन था सर? इंडिविजुअल। दूसरा कौन था? एचयूएफ। तीसरा कौन था? पार्टनरशिप। अभी पार्टनरशिप में कंफ्यूज हो गया, आगे चल के देखते हैं। Association of person, association of person, person अब बताओ मुझे, क्या ये एक पर्सन है? क्या ये भी पर्सन है? क्या ये भी एक पर्सन है income tax के नजरिए में? तो बताओ जो मैंने तीनों बताए, क्या ये income tax के नजरिए में तीनों पर्सन है? पर्सन का मतलब सर क्या हमारा इंडिविजुअल पर्सन है income tax के लिए? एचयूएफ पर्सन है? क्या हमारे नजर में एचयूएफ पर्सन है? पार्टनरशिप फर्म क्या पर्सन है? हाँ या ना जवाब दे दीजिए। क्या ये सभी income tax के गवर्नमेंट क्या कहती है, इनको पर्सन कहती है क्या? जी हाँ, ये सभी पर्सन है। क्यों ये सभी पर्सन है? हमने अभी देखा दो इकतीस यानी सेक्शन टू सब सेक्शन, वैसे तो टू क्लॉज होना चाहिए, बाकी हम सेक्शन के बारे में भी पढ़ेंगे। ये सेक्शन टू, इसको क्लॉज बोलते हैं, सेक्शन टू सब सेक्शन मैं बोल देता हूं अभी फिलहाल। थर्टी वन में बोला भैया पर्सन कौन कौन होगा, बोला इंडिविजुअल होगा, एचयूएफ होगा, और तीसरा बोला कौन होगा, पार्टनरशिप फर्म होगा। ठीक है सर, ये तीनों पर्सन ही है। तो अब हम करते हैं, एक बुला लेते हैं एचयूएफ। एचयूएफ का काम किसका है सर? मिठाई का काम है, मिठाई का।
मिठाई का काम है। एक है पार्टनरशिप फर्म। पार्टनरशिप फर्म का किसका काम है? टेंट का काम है, टेंट का। टेंट समझते हो? टेंट का काम। ये हलवाई और ये टेंट वाला, टेंट वाला। एक शादी हो रही है, एक शादी करवानी है ए और बी की, और इसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट मिला है टेंट वाले को। लेकिन ए और बी जो बोलते हैं कि भैया हमारा जो टेंट वाला होगा वही खाने पीने का भी इंतजाम करेगा, तो टेंट वाले को खाना पीना कहाँ बनाना आता है? नहीं आता। टेंट वाले ने दोस्ती कर ली एचयूएफ से, पार्टनरशिप फर्म ने किससे दोस्ती कर ली? एचयूएफ से, और बोला चल यार मिल जाते हैं हम दोनों और मिल के खूब पैसा कमाएंगे, क्योंकि इसको तो दोनों देना है। हम दोनों एक पार्टनरशिप फर्म करते हैं, हम दोनों मिल जाते हैं और मिल के इस इवेंट, इस इवेंट को जो मैरिज इवेंट है इसको ऑर्गेनाइज करेंगे और जो पैसा कमाएंगे यहां से, कमाने के बाद फिर हमारा रिश्ता खत्म हो जाएगा, तू फिर अलग हो जाएगा और मैं फिर अलग हो जाऊंगा। फिर कभी ऐसा मौका मिलेगा फिर जुड़ जाएंगे, फिर पैसा कमाएंगे, फिर अलग हो जाएंगे, फिर मौका मिलेगा तो फिर जुड़ जाएंगे, फिर पैसा कमाएंगे, फिर अलग हो जाएंगे। वाह, यानी ये भी तो एक तरीके से इन दोनों जब मिल गए तो ये भी एक पर्सन है, ये भी एक पर्सन है। एसोसिएशन का मतलब क्या होता है सर? एसोसिएशन का मतलब होता है सर जुड़ना, जुड़ना। एसोसिएशन का मतलब होता है जुड़ना। कौन जुड़े आपस में? पर्सन जुड़े। तो ये दोनों मिलके जो व्यापार कर रहे हैं उसे बोला जाएगा एसोसिएशन ऑफ पर्सन। लेकिन सर, लेकिन एक मिनट, एक मिनट, पीछे भी तो दो व्यक्ति जुड़ के बिजनेस कर रहे थे, लेकिन सर जब दो व्यक्ति मिलके बिजनेस कर रहे थे तो इन्होंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया था। कहां रजिस्ट्रेशन करवाया था? पार्टनरशिप एक्ट में, इसलिए इसे पार्टनरशिप फर्म बोला गया। लेकिन इन्होंने कोई रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, शॉर्ट बिजनेस है, करा खत्म, शादी खत्म, इन दोनों की दोस्ती खत्म, दोनों अलग अलग पैसे बांट लिए, अलग हो गए। तो इसे क्या बोलेंगे हम? Association of person. ध्यान देना, क्या बोला मैंने? Association of person. अच्छा सर, क्या सभी बच्चों को समझ में आया एसोसिएशन ऑफ पर्सन कौन होते हैं? जब दो अलग-अलग पर्सन मिल जाते हैं income tax के अकॉर्डिंग और शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बिजनेस करके दोनों अलग हो जाते हैं, उसे बोला जाता है एसोसिएशन ऑफ पर्सन। क्या क्लियर है सभी बच्चे? एक बार फटाफट फटाफट मुझे कमेंट में बता दें कितने पर्सन करा दिए सर आपने। सर मैंने बता दिया इंडिविजुअल। सर और क्या करा दिया? मैंने बता दिया एचयूएफ। सर और कुछ भी कराया क्या? मैंने बताया पार्टनरशिप फर्म। और कुछ भी कराया क्या? मैंने करवा दिया association of person, AOP short form में बोलते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन। क्या क्लियर सभी बच्चों को? मुझे बहुत देर से यस यस नजर आ रहा है तो मैं मान के चलता हूं कि आप सभी बच्चों को क्लियर हो गया। कितने पर्सन कर लिए हमने? चार कर लिए। इंडिविजुअल में कौन? मेल फीमेल कोई भी। एचयूएफ में कौन? एक पारिवारिक बिजनेस है, जो उसके परिवार हैं वो रहेंगे।
और पार्टनरशिप में हम दो मिलके या तीन चार मिलके जो भी व्यापार स्टार्ट कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन करा ले partnership. Body of person, association of person, जब दो अलग अलग मिल जाएंगे तो उसे बोलेंगे एसोसिएशन ऑफ पर्सन। और क्या है सर? ओहो, body of individual, B O I, body of individual. Body of individual में कौन होगा? सबसे पहले तो बताओ इंडिविजुअल कौन होगा। एक मैंने बोला राम, एक मैंने बोला ए बी पार्टनरशिप फर्म, एक बोला राम और एक मैंने बोला सपोज करो H U F, X H U F. अब इसमें बॉडी ऑफ इंडिविजुअल कौन है? इंडिविजुअल कौन है? अभी बताया था इंडिविजुअल कौन है, जल्दी जल्दी बता दो इंडिविजुअल कौन है इसमें, बता दो भैया इंडिविजुअल कौन है, राम है या एच यू एफ है या दोनों ही इंडिविजुअल हैं? इंडिविजुअल बता दो कौन है इसके अंदर, जल्दी जल्दी बता दो। सभी बच्चों का जवाब आया सर राम इंडिविजुअल है, राम इंडिविजुअल है, राम, बिल्कुल सही। तो अब यहां इंडिविजुअल का मतलब आपको पता चल गया। तो मैंने बोला राम, और राम ने एक व्यक्ति को लिया मोहन, और ये दोनों मिलके एक बिजनेस बना रहे हैं, और बिजनेस जो है विदाउट रजिस्टर्ड है शॉर्ट टर्म के लिए, विदाउट रजिस्टर्ड है, इसने रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा। तो अगर कोई पर्सन आपस में मिलके बिजनेस करता है और उसने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा तो ऐसे को हम बोलेंगे बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। आप ध्यान देना, एसोसिएशन ऑफ पर्सन भी छोटे टाइम के लिए था, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल भी छोटे टाइम के लिए था। इन दोनों को बोला गया भाई तुम तो छह महीने बिजनेस करते हो, गायब हो जाते हो, तुम्हारे लिए असेसमेंट ईयर नहीं है, तुम्हारे लिए सिर्फ प्रीवियस ईयर है। आइए चलिए, एक पॉइंट पीछे रह गया था, मैंने बोला था आगे चल के हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। कहता है assessment of, sorry, assessment of association of person, समझ में आ गया होगा A O P, and body of individual समझ में आ गया B O I, artificial judicial person form a particular event, शादी के लिए हुआ था, किसी इवेंट के लिए हुआ था, पर्पस के लिए, अगर ऐसा कोई व्यक्ति दिखा तो उसको बोलेंगे भैया तेरे लिए असेसमेंट ईयर नहीं है, तूने पैसे कमा लिए, टैक्स भर दे, फिर आगे देखेंगे असेसमेंट, तू नॉर्मल पर्सन नहीं है, तू भागने वाला पर्सन है, तेरे लिए है ही नहीं। अच्छा सर, ये पीछे का पॉइंट ऐसे ही कही, क्योंकि income tax जो हमारा है एकदम सीधा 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 नहीं चलेगा, वो पहले सीधा सीधा चलेगा, फिर पीछे आ जाएगा, फिर आगे भागेगा, फिर पीछे आ जाएगा। ऐसी कहानी है कुछ income tax की।
इसलिए हर बच्चे को income tax तो पता होना चाहिए। अब आ गया छठा पॉइंट, सर कौन है, कौन है? लोकल अथॉरिटी। अब लोकल अथॉरिटी के लिए मैंने एग्जांपल ही लिख दिया, मैंने बोला झंझट छोड़ो, ग्राम पंचायत, मुखिया का चुनाव, म्युनिसिपैलिटी यानी एमसीडी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, आपका डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, लेजिस्लेट एलिजिबल, मतलब सरकारी सरकारी जो इस तरीके के हैं जिनका एक अस्तित्व है, इनको भी गवर्नमेंट ने बोला भाई तू भी टैक्स भर, तू भी टैक्स भर। लेकिन एमसीडी बोलता है मैं कैसे टैक्स भरूं, मैं तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल नहीं हूं। कोई बात नहीं, मैं तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल, मैं तो पर्सन भी नहीं हूं, मतलब बोलता है कि मैं किस कैटेगरी में आऊंगा, तो ये बोला गया तू लोकल अथॉरिटी के अंदर आएगा, लोकल अथॉरिटी के अंदर माना जाएगा। तो कौन है सर ये? ये है हमारे लोकल अथॉरिटी। जैसे स्कूल हो गए आपके, आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हो वो भी लोकल, लोकल अथॉरिटी के अंदर ही काउंटेड हो जाएंगे। तो ऐसा कोई है तो उसको जब टैक्स भरना होगा, income tax ने नोटिस दिया, आजा भाई कहाँ है तू, जल्दी आ, तेरे को नोटिस भेजा है। तो किसको भेजा नोटिस? आपके यूनिवर्सिटी को, तो आपका प्रिंसिपल जाएगा। हाँ सर, income tax को ऐसे बोलेगा, sir I am a local authority and I am paying this amount tax, why you are penalise me. तो इस तरीके से बात करेगा आपका प्रिंसिपल या आपका जो भी डीन होगा वो income tax डिपार्टमेंट में जाके। तो उसने क्या प्रेजेंट किया? लोकल अथॉरिटी। तो इसको किसमें रखा गया है? लोकल अथॉरिटी का कंट्रोल, मैनेजमेंट, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, यही सब होता है। मुंबई वगैरह में जो म्युनिसिपल है उसको रखेंगे, सिंपल सी बात है। तो सर कितने टाइप हो गए हमारे? चलो एक आगे और देखते हैं, एक आगे और देखते हैं। Sir artificial judicial person, sir ये कौन है? यहां पे आएंगे, यहां पे आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, यहां पे आएंगे गॉड है सर, यहां भगवान आ जाएंगे। और सर और यहां पे स्कूल कॉलेज भी आ जाते हैं, स्कूल आ जाएंगे। सर पीछे भी तो आया था, अब उन्होंने कैसे अपने आप को क्या टर्म्स एंड कंडीशन पर रजिस्ट्रेशन करवाया उसके ऊपर रहेगा। यहां पे भगवान आ गए, यहां स्कूल आ गया, आपका कॉलेज भी आ सकता है। एनी अदर, यानी जो कहीं नहीं आ रहा उसको ले आएंगे, भाई तू आर्टिफिशियल जुडिशियल, जुडिशियल का मतलब कानून ने तुझे एक व्यक्ति मान लिया है। सर भगवान को व्यक्ति माना है, कैसे माना है? मंदिर को माना है, मंदिर में जो भी चढ़ावा जाता है, मंदिर के मंदिर क्या टैक्स नहीं देती? मंदिर को टैक्स देना पड़ता है।
अगर मान लेते हैं मस्जिद में कोई भी चढ़ावा आता है, मस्जिद में जो भी चंदा आता है, क्या उनको टैक्स नहीं देना? उनको टैक्स देना पड़ता है। गुरुद्वारे में, गिरजाघर में, कहीं भी किसी तरीके का कोई भी इनकम का सोर्स होता है, उनको भी टैक्स देना पड़ता है। तो अगर मंदिर या मस्जिद ने पैसे कमाए तो क्या बोले, क्या मैं एक इंडिविजुअल हूं? नहीं है। क्या मैं पार्टनरशिप हूं? नहीं है। क्या मैं एचयूएफ हूं? नहीं है। क्या मैं आ, आ, देखा जाए तो आर्टिफिशियल लोकल अथॉरिटी हूं? नहीं है, लोकल अथॉरिटी भी नहीं है। तो गवर्नमेंट बोलती है अगर तू पर्सन नहीं है तो तू टैक्स देने से बच जाएगा, अगर तू पर्सन नहीं है तो टैक्स देने से बच जाएगा। तो मंदिर वालों ने बोला हम तो पर्सन नहीं है, बोला रुक जा, तुम्हें हम इस कैटेगरी में रखेंगे, तो जितने भी पुजारी जी हैं उनको टैक्स देना पड़ेगा, और किस कैटेगरी के अंदर जाके देना पड़ेगा? आर्टिफिशियल पर्सन, जुडिशियल पर्सन के रूप में देना पड़ेगा। सर लास्ट पॉइंट नंबर आठ हमारा आ जाता है company. Sir company, company is also artificial person, बस इसका अलग कैटेगराइज किया गया। क्या कंपनी भी एक पर्सन है? जी हाँ। कंपनी कौन होते हैं? जिसने अपने आप को रजिस्टर करवा लिया कंपनी एक्ट में। पढ़ा तो था तीसरे सेमेस्टर में, तीसरे में पढ़ा, चौथे में, दूसरे में पढ़ा है कंपनी लॉ, रजिस्टर करवा लिया कंपनी एक्ट 2013 में, तो उसको क्या बोलेंगे सर? इसको बोलेंगे कंपनी। तो सर कंपनी आ जाते हैं आर्टिफिशियल जुडिशियल। एक बार फटाफट से आठों टिप्स पे नाम आ जाए तो मजा आ जाएगा। वैसे तो मैं इसको साथ में कवर कर लूंगा। नंबर वन इंडिविजुअल, इनको टैक्स कितना देता है? इनको लगता है स्लैब रेट। क्या होता है? मतलब एक लिमिट होता है, इतने से इतने। दूसरा कौन था? एचयूएफ, इनको भी टैक्स देना होता है, कैसे? स्लैब रेट से। सर स्लैब रेट क्या होता है बताओ तो? इसमें ऐसा होता है ना कि तीन लाख तक इनकम है तो पांच परसेंट, पांच लाख तक इनकम है तो दस परसेंट, ऐसे कैटेगरी स्लैब बना दिया गया है। नंबर तीन पार्टनरशिप फर्म, कितना सर? थर्टी परसेंट। हटाओ जी हटाओ, इसमें एलएलपी भी आ जाएगा, लिमिटेड जो हमारा लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप फर्म होता है। नंबर चार पे हम रखते हैं बीओआई, एक ही रखा गया है इसको, एंड एओपी, ये एक ही पर्सन में माना जाता है। इसके ऊपर कैसे भैया? इसके ऊपर भी स्लैब रेट चलने दो। पांचवा, लेकिन डिपेंड ऑन सिचुएशन के कौन कौन काम कर रहा है, बाकी स्लैब आ जाता है एचयूएफ बीओआई पे कई बार, और कई बार अलग रेट आ जाता है। इसके बाद कौन है सर? आपका था हमारा लोकल अथॉरिटी, ये हमारा इनका स्लैब नहीं चलता, इसका डायरेक्ट टैक्स होता है, इसका रेट मैं अलग से लिखवाऊंगा। छठा कौन आ गया सर? ओहो, छठे तो भगवान जी आ गए थे, और भगवान जी को किसमें रखा गया था? आर्टिफिशियल पर्सन।
इसके ऊपर भी डायरेक्ट टैक्स लगता है, मतलब इसके रेट्स अलग होते हैं। सातवां कौन है सर? कंपनी। इसके ऊपर 25% भी टैक्स लगता है और 30% भी लगता है, सब्जेक्ट टू इनके कितने टर्नओवर है, कितनी सेल्स है, कितना कैपिटल है, उस पर डिपेंड करता है। हमारे सिलेबस में किसके बारे में, क्या इसके ऊपर टैक्स लगेगा? जी सर इसके ऊपर टैक्स लगेगा। क्या इसके ऊपर टैक्स लगेगा? हाँ सर इसके ऊपर टैक्स लगेगा। क्या पार्टनरशिप पे टैक्स लगेगा? जी सर इसके ऊपर भी टैक्स लगेगा। क्या इनमें से इस पे टैक्स लगेगा? हाँ जी सर सब पे टैक्स लगेगा। क्यों लगेगा सर? क्योंकि इनको हमने क्या नाम दे दिया है? पर्सन नाम दे दिया। अगर ये पर्सन है तो इसके ऊपर टैक्स लगना तो पक्का हो गया, पक्का पक्का हो गया इसके ऊपर टैक्स लगना। अच्छा इन सब पे टैक्स लगेगा, लेकिन सर हम इन सब के बारे में पढ़ेंगे नहीं। सिलेबस du वाले ने बोला कि भाई du के बच्चे हो, अभी bcom के बच्चे हो, आपके ऊपर ज्यादा टेंशन नहीं देंगे, हम सिर्फ अभी तो आपको पढ़ाएंगे इस सेमेस्टर के अंदर इस इंडिविजुअल के कैसे कैसे टैक्स निकाले जाते हैं, इंडिविजुअल कैसे कैसे टैक्स निकालेगा, कौन कौन सी इनकम होगा, कैसे कैसे काम करेगा। साधारण हम पार्टनरशिप का भी नहीं पढ़ेंगे। हाँ bcom ऑनर्स के अंदर थोड़ा सा पार्टनरशिप का पार्ट आ जाता है, तो वो वैसे मान के चलो निग्लिजियस पॉइंट है वो एक तरीके से। हाँ बीओआई इंडिविजुअल नहीं सर इसका भी नहीं पढ़ाएंगे। लोकल अथॉरिटी पढ़ाओगे? नहीं सर मैं ये भी नहीं पढ़ाऊंगा, ये अलग सब्जेक्ट बन जाता है एक तो income tax में अलग पार्ट में। आर्टिफिशियल पर्सन नहीं सर नहीं। कंपनी के बारे में टैक्स पढ़ाओगे? बिल्कुल नहीं, ये कॉर्पोरेट टैक्स का पार्ट आ जाता है कई बार। तो अगर मैं बात करूं तो हम bcom के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं सर? हम bcom के पढ़ने वाले हैं income tax. और किसकी income tax? सिर्फ इंडिविजुअल की income tax. किसकी? इंडिविजुअल, बाकी पर्सन के नहीं। कितने पर्सन है? कोई पूछे फटाफट जवाब देना, सात पर्सन। वैसे आठ भी हो सकते हैं अगर अलग अलग तोड़ दो तो। कितने पर्सन? सात पर्सन। पर्सन कौन होते हैं? जो income tax में बोलता है कि तू इस कैटेगरी में फॉल होता है, उनको क्या बोला जाता है? पर्सन। एसएससी कौन होता है सर? एसएससी वो होता है जो कि टैक्स पेमेंट करने के लिए लाइबल है। एचयूएफ कौन होता है सर? एचयूएफ वो होता है जो पूरे फैमिली एक होता है हिंदू, उसको हम एचयूएफ बोलते हैं। एचयूएफ कैसे बने सर? उसमें बॉर्न हो जाओ, उसके किस उस उस वहां पे कोई फीमेल बाहर वाली है, वो वहां घर में किसी मेल से शादी कर ले, वो भी किसका पार्ट माना जाएगा? एचयूएफ का पार्ट माना जाएगा। अब बहुत सारे इसके अंदर एक्सेप्शन केस आ जाते हैं। मान लो किसी लड़के ने किसी लड़के से शादी कर ली, बड़ा ट्रेंड चल रहा है आजकल, किसी लड़के ने किसी लड़के से शादी कर लिया, वो तो बाहर वाला है, तो क्या वो एचयूएफ का पार्ट माना जाएगा? जवाब सर अब ये तो कंफ्यूज कर दिया, फीमेल तो शादी करके आ गई, लेकिन जब अगर मेल और मेल मान लेते हैं कि शादी कर लेते हैं, अगर कोर्ट उसको वैलिड मान लेता है तो एचयूएफ का मेंबर माना जाएगा, नहीं तो नहीं माना जाएगा। ये कैसी बातें कर रहे हैं सर? सर कंपनी कैसे टैक्स देती है? कंपनी किसे? सब गवर्नमेंट को देती है, income tax department CBDT.
ठीक है, तो चलिए ये हमने क्या पर्सन के बारे में समझा, क्या पर्सन समझ में आया? क्या आप भूलोगे पर्सन को? बताओ, क्या याद रहेगा आपको हमेशा पर्सन क्या होता है income tax में? मैं बिल्कुल स्लो स्लो लेके चल रहा हूं अभी, पहले बेसिक बेसिक आपके कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर दिया जाए, जैसे जैसे बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप होगा फिर आगे हम थोड़ा थोड़ा बढ़ते जाएंगे। अभी तक क्या पढ़ा शुरू से एक बार रिवाइज कर लें, क्योंकि मैंने कहा आज की क्लास शॉर्ट रखेंगे हम, अगली क्लास लंबी रखेंगे, क्योंकि अगली क्लास में ये सारे स्लैब रेट बताने हैं मुझे, सारे न्यू रिजिम ओल्ड रिजिम क्या होता है वो दोनों बातें करनी है। सर क्या क्या पढ़ा? असेसमेंट ईयर क्लियर है आपको? असेसमेंट ईयर, असेसमेंट ये वो ईयर होता है जिसमें हम अपने टैक्स को कैलकुलेट करते हैं। प्रीवियस ईयर, जिस साल हम इनकम कमाते हैं उसे प्रीवियस ईयर कहा जाता है। प्रीवियस ईयर के एक्सेप्शन कितने थे? पांच सर। पहला पॉइंट, अगर आप कहो नॉन रेजिडेंट शिप, अगर शिप का काम है नॉन रेजिडेंट हो, अगर आप परमानेंट इंडिया से छोड़ के जा रहे हो, अगर बॉडी ऑफ इंडिविजुअल या एओपी शॉर्ट टर्म के लिए काम कर रहे हो, बिजनेस डिसकंटिन्यू हो या प्रॉपर्टी आपने टैक्स सेविंग टैक्स अवॉइड करने के लिए किया हो, तो ये एक्सेप्शन में आ जाएगा। इसके लिए कोई प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर नहीं है, जिस साल पैसा कमाएगा उसी साल टैक्स इसको भरना पड़ जाएगा। पर्सन कितने होते हैं सर? सात पर्सन के कैटेगरी। इंडिविजुअल में कौन आ गया? मेल फीमेल आ गया। एचयूएफ में कौन आ गया? पूरा परिवार आ जाता है उसके अंदर। एचयूएफ के बाद सर पार्टनरशिप फर्म में कौन आ गया? ए और बी मिलके काम करेंगे, लेकिन रजिस्टर होना जरूरी है। बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में कौन आ गया? ए और बी काम करेंगे, छोटे टाइम के लिए काम करेंगे, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल आ जाएगा। एसोसिएशन ऑफ पर्सन कौन हो गए? जब दो अलग अलग पर्सन मिलके काम करेंगे और वो भी शॉर्ट टर्म के लिए होगा, उसे एसोसिएशन ऑफ पर्सन कहा जाएगा। आर्टिफिशियल पर्सन कौन हो गए? हमारे भगवान जी आर्टिफिशियल पर्सन के अंदर आ जाएंगे। सर लोकल अथॉरिटी कौन हो गया? एमसीडी आ गया हमारा लोकल अथॉरिटी में। और कंपनी कौन हो गया? जिसने आपको अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा दिया कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर, उसे क्या बोलेंगे? कंपनी बोलेंगे। अभी तक हमने यही करा। यहां तक के पॉइंट में किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बता सकते हैं। कंपनी किस तरह स्लैब रेट? नहीं, कंपनी डायरेक्ट देती है तीस परसेंट, पच्चीस और तीस परसेंट, कोई स्लैब रेट नहीं है भैया। एक रुपए कमाओगे तो आपको पच्चीस पैसे टैक्स देने पड़ेंगे, और सरचार्ज वर्चार्ज भी होता है, अभी आगे देखेंगे। यहां तक हर बच्चों को पॉइंट क्लियर है तो बता दीजिए, सभी स्टूडेंट को आज का पॉइंट क्लियर है? सर बिजनेस डिसकंटिन्यू बता दो। डिसकंटिन्यू, डिसकंटिन्यू मतलब होता है आपने रामलीला में, रामलीला होता है ना, रामलीला में अपने काम स्टार्ट किया, उसके बाद बंद, बिजनेस डिसकंटिन्यू मतलब आपने चलाया ही नहीं पूरे साल, तो ऐसे बिजनेस को डिसकंटिन्यू बोलते हैं हम। ऐसे बिजनेस को क्या बोलते हैं? डिसकंटिन्यू।
स्लैब रेट और डायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स के अंदर ना एक कुछ हमारे ना सिंपल से टैक्स रेट बताए गए हैं कि, कि अगर तुम यूनिवर्सिटी हो तो तुम्हें इतना टैक्स देना होगा, अगर तुम एमसीडी हो तो तुम्हें इतना टैक्स देना होगा, ऐसे हैं। तो इसके डायरेक्ट टैक्स देना पड़ेगा। डायरेक्ट टैक्स वो मत समझ लेना जो मैंने पहले बताया था जीएसटी, मतलब इनका भी फिक्स रेट होगा, स्लैब रेट इनका नहीं होगा, इनका फिक्स, जैसे कि ये है ना, ये डायरेक्ट रेट हो गया, ऐसे भी इनका होता है। डिपेंड ऑन क्या सिचुएशन है। कई बार एनजीओ हो जाते हैं जिसको हम सेक्शन एट कंपनी भी बोलते हैं, एनजीओ आपने अगर कंपनी लॉ में पढ़ा होगा तो इनको काफी सारे प्रिविलेजेस दिए जाते हैं, टैक्स में बेनिफिट दिए जाते हैं, तो उसके according. Clear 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 sir. Retirement of partnership firm में डिसकंटिन्यू बिजनेस में आएगा। अगर तीन पार्टनर है, एक पार्टनर चला गया तो डिसकंटिन्यू बिजनेस नहीं है, दो पार्टनर है और एक पार्टनर चला गया, that is discontinue business ही बंद हो गया हमारा, क्योंकि तीन में से एक गया तो पार्टनरशिप जिंदा है और दो में से एक गया पार्टनरशिप मर गया। किसी स्टूडेंट को डाउट यहां तक, क्योंकि आज की क्लास में इतना ही रखूंगा, मैंने कहा आज की क्लास शॉर्ट, जो ट्यूसडे वाली क्लास होगी वो लंबी होगी, उसके अंदर हम पहले ओल्ड रिज्म फिर न्यू रिज्म, पहले न्यू रिज्म करना होगा अब, हालांकि पहले न्यू रिज्म करेंगे फिर ओल्ड रिज्म करेंगे, होगा तो दोनों ही कंप्लीट हो जाएगा। उससे अगली क्लास में हम मार्जिनल रिलीफ करने वाले हैं जिसके अंदर सरचार्ज वगैरह है, ये बेसिक्स पे पॉइंट खत्म होंगे। फिर हम पढ़ेंगे रेजिडेंशियल स्टेटस के, <coughs> के भारत के अंदर कौन-कौन व्यक्ति टैक्स देने लायक है। क्या ट्रंप जब कुछ दिनों के लिए आते हैं या जो बाइडन आया है तो क्या उसको भी टैक्स देना पड़ेगा या फिर उसको टैक्स नहीं देना पड़ेगा, इन बातों पे डिस्कस करेंगे हम रेजिडेंशियल स्टेटस में। सर बीओआई, आप बीओआई एओपी में क्या डिफरेंस है? Very good question. BOI मतलब अर्नव आप एक इंडिविजुअल हो, मेरा नाम अनुज, मैं इंडिविजुअल है, चलो हम बिजनेस करते हैं और हम क्लासेस को बेचेंगे और पैसा कमाएंगे, और जैसे ही कोर्स खत्म हम दोनों अलग-अलग हो जाएंगे। ये हो गया बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। अर्नब आपकी एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है और मेरी भी एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, या फिर मेरा एक एचयूएफ है, तो मैं एक अलग हूं, इंडिविजुअल नहीं हूं मैं, तो मैं एक पार्टनरशिप या एचयूएफ हूं और एक आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, दोनों मिल गई आपस में बिजनेस कर रहे हैं। क्योंकि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में मालिक की तो कोई हैसियत नहीं होती, कंपनी के भी पे सब होता है। तो ये हो गया एसोसिएशन ऑफ पर्सन। जब दोनों डिफरेंट, देखो सिंपल सी बात है, जब ये दोनों मिलके काम करेंगे तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन होगा, या फिर ये दोनों मिलके काम करेंगे तो एसोसिएशन पर्सन, ये दोनों मिलके काम करेंगे, यानी अलग अलग कैटेगरी वाले मिलके काम करेंगे एसोसिएशन ऑफ पर्सन। और अगर राम और श्याम दोनों मिलके काम करेगा तो बॉडी बॉडी ऑफ इंडिविजुअल माना जाएगा।
बताइए और कोई डाउट यहां तक? यहां तक कोई डाउट है तो बताइए किसी पॉइंट में, क्योंकि जहां पे डाउट आए वहां बोल दीजिए, चाहे एक बच्चे का हो, क्लास आगे नहीं बढ़ेगी जब तक आपके डाउट क्लियर नहीं हो जाते वो वाले। नो सर, ओके ओके। तो आज की क्लास हम यहीं पे आ, आ, मतलब कि एंड करते हैं, क्योंकि अगली क्लास स्लैब रेट में मुझे ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। तो नेक्स्ट क्लास जो होगी हमारे सेम टाइम पे जो शेड्यूल फिक्स है उसी में रखेंगे। इस क्लास के लिए अगर देखा जाए तो हमने पहले से शेड्यूल तय कर रखा है कि कितना टाइम लेना है। मैंने इसके लिए पहले से शेड्यूल बनाया है, उसी शेड्यूल के हिसाब से मुझे क्लास का टाइम बढ़ाना है या फिर क्लास का टाइम घटाना है, उसी के हिसाब से रहेगा। कहाँ गया भैया हमारा income tax? Income tax महाराज की बोलो income tax. मैंने कहा है कि मैं introduction में दो क्लास लूंगा, आज दूसरी क्लास है, और टैक्स रेट के अंदर दो क्लास लूंगा। तो introduction मैंने खत्म कर दिया दो क्लासेस में, अब टैक्स रेट के अंदर दो क्लास होगा, हो सकता है मे बी एक हो जाए, तो इन दोनों को मिला के तीन क्लास में। तो मैं जब भी पढ़ाऊंगा तो मैं ज्यादा भी आगे नहीं भागने वाला और ज्यादा कम भी नहीं कराने वाला। मेरा टारगेट इस तरीके से चलने का है, चलेगा। बीच में रेगुलर क्लास लेना पड़ा, अगर कम पड़ा तो वो अलग डे पे हम क्लासेस लेंगे। तो बिल्कुल टाइम टेबल के अकॉर्डिंग रहेगा, जिसमें किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर सभी स्टूडेंट को? तो चलिए सर, मिलते हैं हम अगली क्लास के अंदर। Next class will be on Tuesday same time पे। Good night, take care. अभी आपको पढ़ने के लिए ज्यादा कुछ है नहीं, तो जैसे जैसे हमारा चैप्टर बढ़ेगा तो कुछ आपको प्रैक्टिकल पढ़ने को मिलने वाला है। अगली क्लास में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होंगे वैसे। चलिए, बिजनेस इको की क्लास कब से? मंडे से शुरू है। एमडब्ल्यूएफ या टीटीएस जो भी बैच आ रहा होगा बिजनेस की, बिजनेस इकोनॉमिक्स की, उसी दिन शुरू होगा आपका। मंडे से सारे बैचेस स्टार्ट है उनके भी। चलिए सर, चलिए मिलते हैं हम अगली क्लास में। Very very good night, take care और अच्छे से रहिए आप।